जय है मातादी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 27 अगस्त और 28 अगस्त 2021 के कुम्भराशी फल के बारे में कुम्भराशी के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहनक्षत्रों के इस्तिती क्या होगी, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिन्चरिया में देखने को मिलेंगे जानेंगे सब कुछ विस्तार से, आपके जीवन से जुड़े प्रतीक शेत्र के बारे में बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा ही निविदन है, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ, यहां आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी तो चलिए इन दो दिनों के तिथी, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं 27 अगस्त का जो दिन है, यह शुकरवार का दिन है, क्रशन पक्षकी पंचमी तिथी रहेगी इस दिन, आश्विनी नक्षत्र रहेगा और व्रद्धी नाम का योग बनेगा चंद्रमा राशी बदल चुके हैं मेश रासी में मंगल की राशी में चंद्रमा आ चुके हैं और सूरियत उस्षेहिं राशी मघानाख्षत्र में ही बैठे हुए हैं इस दिन दो योग बनेंगे सरवार्थ सिध्धी योग जो अगले दिन सुभा तक बने वाला है और रवी योग ये भी अगले दिन सुभा तक बनेगा इसके दिन का अभीजीत मुर्थ है सुभा 11 बज कर 56 मिनट से दोपहर 12 बज कर 48 मिनट तक अब 28 अगस्त का दिन तो ये शनिवार का दिन है बाद महिने का प्रथम शनिवार क्रशन पक्षकी शस्टी तिती रहेगी भणी नक्षत रहे चंद्रमा मेश रासी में होंगे और सूर्य से इंग राशी में बैठे हुए हैं इस दिन और भी उत्तम शुब योग बने हुए है एक तो सुबह तक सरवार सिद्य योग है और उसके बाद उससे अगले दिन सुबह तक आएं कि 29 अगस्त के सुबह तक त्रिपुषकर योग बन रहा है जो कि तीन गुनाल लाव की प्राप्ति कराने वाला योग माना जाता है साथ मेरा वी योग तो रहेगा ही पूरा दिन तो ये दोनों ही दिन योगों के अगर हिसाब से आप देखें तो जबरदस्ती योग बन रहे हैं और ऐसा नहीं है कि योगों का प्रभाव नहीं होता ये योग हैं जो आपके काम को बनाते हैं जो आपके अंदर एनरजी देते हैं जो आपके काम को रुकते काम को बिगाड भी सकते हैं रुकते हुए काम को चला भी सकते हैं और काम को बिगार भी सकते हैं अगर अच्छा योग ना हो तो बड़े सुंदर योग हैं तीनों दोनों ही दिनों में तीन बड़े जबरदस्त योग हैं योगों का प्रभाव आपकी दिंचरिया पर दरूर देखने को अब तीसरे भाव में आपके तीसरे भाव जो होता है वो होता है ठोटे भाई भैनो का भाव पराकरम का भाव उर्जा का भाव तो इस यहां чंद्रूमा की जो स्थिति होगी वो किस तरह के लाव देगी कि आपको देने वाली है चली जानते हैं पहले सत्ता इस अगस्त के बारे में बात करेंगे ये दिन आपके लिए कैसा रहेगा तो इस दिन स्वास्थे के लिहाज से देखें तो स्वास्थे का तो आपको देहान रखना होगा स्वास्थे समंदी कुछ परिशानिया देखने को मिल सकती है क्यो कि जब आपका दिमाग शांत होता है समपन होता है तब ही आप अपने कामों पर ध्यान दे पाते हैं वरना तो ऐसा लगता है जैसे दिमाग को जंग लग गया हो यहने कुछ सोची नहीं पाता है ना कोई decision ले पाता है ना अपनी काम में ध्यान लगा पाता है तो ऐसी इस्तिथियों से निराश न हूँ, ऐसी इस्तिथियों से बाहर निकलने की कोशिश करें जिस भी तरह आप कर सकते हैं आप कुछ ऐसे लोगों से मिलें जिनके संपर्ख मे आकर आपको अाहनरजी मिलती है और कुछ योग, मेडिटिशन करें बहुत हेल्प करते हैं आपको आगे निकलने के लिए आज अपने घर के वरिस जनों से आप कोई सलहा ले सकते हैं और उस सलहा को जिन्दगी में जगा भी दे सकते हैं काम की सलहा आपको मिलने वाली है इसके अलावा अच्छी चीज आज ये होने वाली है कि या तो कोई चिट्टी या कोई मेल या कोई फोन कॉल आपके परिवार के लिए अच्छी खबर लेकर आ सकता है तो ये बड़ा शुब रहेगा इसके अलावा अगर आप साज़दारी में काम करते थे तो अपने साज़दारों से आज आपको बहुत ही सकारात्मक प्रतिकरिया देखने को मिलेगी और शाम का वक्त अपने किसी सहकर्मी के साथ आप बिता सकते हैं उनके साथ समय जरूर बिताएं लेकिन कामों पर भी आपको ध्यान देना होगा क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि जब आप समय वैतीत कर चुके हो सहकर्मी के साथ तब आपको लगे कि आपका समय जो है ये बरबाद हो गया है तो इसलिए अपने समय का जरूर दिहान रखें आप शादेशोदा जिन्दगी के नजरिये से ये समय ठीक ठाक रहेगा अच्छा रहेगा और प्रेम के नजरिये से ये समय खुशियों भरा रहने वाला है प्रेम सम्मंद अच्छे रहेंगे आप खुद को अभिव्यक्त करने पर जोड देंगे तो इस्तिदियां जो है वो काफी अच्छी रहेंगी जरुरत के वक्त अगर आपको अपने दोस्तों का सहयोग चाहिए तो निश्शित रूप से मिलेगा दोस्त आपका सहयोग करेंगे समाजिक मुर्चे पर भी आपके कामों की सराहना हो सकती है और घर में किसी बुजर्ग व्यक्ति का भी स्वास्त है आज भी गड़ सकता है तो उनके स्वास्त है का भी आपको देहान रखना होगा तो कुल मिला कर देखा जाए ये दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है अब हम बात करते हैं अठाइस अगस्त के बारे में इस दिन सुभा तक सरवार सिधी योग है उसके बातरे पुश्कर योग है और रवी योग बना हुआ है इन योगों का प्रभाव जबरदस्त तरीके से आपके लिए हो सकता है बस आपको जरूरत है अपने कामकाज में ध्यान देने की 100% देने की कोशिश करें प्रयास कर रहे हैं जिस भी काम के लिए नौकरी पाने के लिए सिख्षा के लिए किसी भी चीज के लिए तो उनमें पूरा आप वक्त दें, पूरा समय दें और तब देखें कि आपको उसका रिजर्ट क्या मिलता है करियर के मामले में इस दिन आपको अच्छी सफलता मिलेगी और बड़ी सफलता भी मिल सकती है कारेशित्र में धलाव के अवसर प्राप्त हो सकते हैं आप इस दिन कुछ ऐसे लोगों के साथ जुडएंगे जो आपकी हर तरह से मदद करने के लिए भी तयार रहेंगे आपकी सगे समंदी, आर्थिक रूप से आपके मदद के लिए तयार रहेंगे वो आपके दोस्त भी हो सकते हैं वो आपके रिष्टेदार भी हो सकते हैं बस आप उन से कहें जरूर मदद के लिए अब इस राशी के जो बिजिनस्मैन हैं उनको बहतर अप्रश्पूर्शनिटी मिलने का यूग बना हुआ है और जब आपको बहतर opportunity मिले तो उसे आपको जरूर लेना चाहिए क्योंकि opportunity मिलना ही एक बड़ी बात होती है तो किसी भी काम को छोटा न समझें, किसी भी काम को ऐसे ही न जाने दें ये आपके परिवार में खुशी का माहल भर देगा, आपके परिवार की रंगत बदल देगा घर परिवार का सहयोग भी होगा, माता, पिता का, भाई, भेनों का, सब का सहयोग आपको मिलने वाला है और आपके कुछ जरूरी काम भी इस दिन पूरे होने वाले है जीवन में लोगों का सहीयोग भी मिलता रहेगा लेकिन इस दिन आपको प्रेम समंद में थोड़ी सी सावधानी रखनी होगी क्योंकि उनसे बहस होने की उम्मीद बनी हुई है किसी बात को लेकर बहस हो सकती है और विवाहिक जीवन में भी आपको स्थिथियों को थोड़ा सा कंट्रोल में करके चलना होगा क्योंकि ऐसा हो सकता है कि आपने जीवन साधी की बात नहीं मानने के कारण मन मोटाव की स्थिथी हो जाए तो इन चीजों का थोड़ा सा दियान रखे बाकि एविवाहित तो लोगों को विवाह की चिंता सता सकती है तो उनको विवाह के प्रस्ता आप जल्दी ही मिलेंगे और जल्दी ही उनके लिए अच्छे योग भी बनेंगे तो ऐसी कोई टेंशन आप बिलकुल ना ले उपाय के तौर पर आप गयतरी मंतर का पाठ कर सकते हैं गयतरी मंतर का पाठ करना आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा जो आपके जीवन में सभी लोगों का साथ आपको दिलाता रहेगा तो दोस्तों और अधी कैसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें हमारी इस वीडियो को जदर जदर लाइक करें शेयर करें